गुड इवनिंग एवरीवन, मैं अमन सर आप सभी लोगों का पढ़ाई जंक्शन के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एक बार पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल क्लास नहीं चली क्योंकि मैं प्रयागराज से वापस नहीं आ पाया था, और वापस आया भी तो बड़ी ठंडी थी और पढ़ाने के सिचुएशन में मैं नहीं था। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पैसिव वॉइस की ये पांचवी क्लास होगी। चार क्लास मैं आप सबको पढ़ा चुका हूँ और हम लोग PASSIVE OF WHAT पढ़ चुके हैं, PASSIVE OF WHO पढ़ चुके हैं एंड PASSIVE OF WHOM पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे PASSIVE OF WHOSE और PASSIVE OF WHICH। इन दोनों कॉन्सेप्ट को पढ़ना बेहद ज़रूरी है। और मैंने कहा कि टॉपिक के साथ हम लोग पढ़ेंगे, कौन-कौन सा टॉपिक कैसे पढ़ाया जाता है, क्या रहेगा, तो आपको कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ये सारी चीज़ें हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो मैं चाहूँगा कि सारे बच्चे जो हैं कॉपी पेन के साथ बैठें ताकि एक एक कॉन्सेप्ट उनको ईजिली समझ में आए। ठीक है, चलिए फटाफट कॉपी पेन के साथ रेडी हो जाइए क्योंकि मैं आ, पढ़ाने जा रहा हूँ PASSIVE OF WHOSE। अगला जो टॉपिक है वो है PASSIVE OF WHOSE। PASSIVE OF WHOSE, यही हमारा टॉपिक है PASSIVE OF WHOSE। इस पे थोड़ा सा ध्यान देंगे क्योंकि ये पोजेसिव केस होता है। PASSIVE OF WHOSE ये पोजेसिव केस है और इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए एक एक करके हम समझते हैं। इसके दो कॉन्सेप्ट होते हैं। WHOSE का जो जब भी क्वेश्चन आएगा, WHOSE से आपके सामने जब भी क्वेश्चंस लिखेंगे तो वो लिखेगा दो तरीके से, आपको बनाना भी होगा उसको दो तरीके से। तो कब दो तरीके से बनेगा और कब एक तरीके से बनेगा, इन दोनों तरीकों पे हम बात करते हैं। तो ज़रा पहले मैं समझा देता हूँ। पहला फॉर्मूला क्या है इसका? पहला फॉर्मूला है कि सबसे पहले आपको क्वेश्चन में क्या दिखाई देगा, आपको दिखाई देगा WHOSE। और WHOSE जब भी आएगा दोस्तों तो याद रखिएगा इसके बाद कोई ना कोई नाउन जरूर होगा, और वो नाउन या तो सिंगुलर हो सकता है या तो फिर प्लूरल हो सकता है। लेकिन WHOSE के बाद यहाँ पे नाउन कंपलसरी रहेगा। नाउन अगर नहीं रहेगा तो WHOSE से कभी आपके सामने क्वेश्चन पुटअप नहीं किए जाएंगे। याद रखिएगा, WHOSE रहेगा तभी जब यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे नाउन रहेगा। नो नाउन नो WHOSE। ठीक, ये पहला तरीका मैं बता रहा हूँ। <clears throat> यहाँ पे आ गया डू और यहाँ पे आ गया डज। आपको याद रखना होगा कि जब भी हम WHOSE का पैसिव बनाएंगे तो WHOSE के बाद नाउन तो कंपलसरी रहेगा, do does भी रहेगा। अगर do does रहेगा तब कैसे बनाएंगे और do does नहीं रहेगा तब कैसे बनाएंगे, ये दो तरीके हैं। उसके बाद यहाँ पे आएगा सब्जेक्ट। क्या, क्या आएगा यहाँ पे? यहाँ पे आएगा सब्जेक्ट, और इसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको डू लगाना है और इसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको क्या लगाना है, डज लगाना है। ठीक है, यहाँ वाले नाउन से आपको मतलब नहीं है।
उसके बाद यहाँ पे रहेगा वर्ब का कौन सा फॉर्म, तो यहाँ पे रहेगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। याद रखेंगे, यहाँ पे रहेगा वर्ब का कौन सा फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म। एक बार और मैं ध्यान से आप सबको बता दूँ कि जब भी PASSIVE OF WHOSE हम लोग पढ़ेंगे तो PASSIVE OF WHOSE के साथ यहाँ पे कोई ना कोई नाउन कराना जरूरी है। वो नाउन या तो सिंगुलर फॉर्म में होगा या फिर प्लूरल फॉर्म में होगा। यहाँ पे या तो डू रहेगा या तो डज रहेगा, और यहाँ पे do does का अकॉर्डिंग इस नाउन के अकॉर्डिंग नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे do does का यूज अकॉर्डिंग टू राइट वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा। ठीक है, अगर सिंगुलर रहेगा तो डज लगाएंगे, प्लूरल रहेगा तो डू लगाएंगे, और यहाँ पे वर्ब का कौन सा फॉर्म रहेगा, फर्स्ट फॉर्म। तो जब भी do does रहेगा ना, जब भी do does रहेगा तो याद रखिएगा उसका पैसिव वॉइस कितने तरीके से बनेगा, एक तरीके से बनाएंगे, एक तरीके से बनेगा। और जब do does नहीं रहेगा तो दो तरीके से बनेगा, जैसे कि व्हाट वाले में हुआ था। अब इसका आंसर जब आप करोगे ना, जब आप इसका आंसर करोगे तो क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पे जो HOSE है उसको आप क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे, उतर गया। यहाँ पे जो आपके राइट में नाउन रहेगा, यानी HOSE के राइट में जो नाउन रहेगा, ये वाला पहला और ये वाला दूसरा, दोनों को कॉपी कर लिया जाएगा। हो गया कॉपी। और अगर दोनों कॉपी हो गया तो यहाँ पे अगर नाउन सिंगुलर है, यहाँ पे नाउन अगर सिंगुलर है तो अब आपको क्या लगाना होगा, इज। और यहाँ पे नाउन यदि प्लूरल है तब आपको यहाँ पे क्या लगाना होगा, आर लगाना होगा। यानी प्लूरल के साथ आपको क्या लगाना होगा, आर, और सिंगुलर के साथ आपको क्या लगाना होगा, इज। और यहाँ पे आएगा ना तो यहाँ पे जो वर्ब रहेगी उस वर्ब को आप पहुँचा देंगे किस फॉर्म में, थर्ड फॉर्म में पहुँचा देंगे। और यहाँ पे जो सब्जेक्ट होगा वो चला जाएगा बेटा बाई ऑब्जेक्ट में। किस में चला जाएगा, बाई ऑब्जेक्ट में चला जाएगा। तो ये आपके क्वेश्चन का आंसर बनाने का एक सिंगल तरीका होगा, क्वेश्चन के आंसर बनाने का एक सिंपल तरीका होगा। समझ में आ गई बात? अगर समझ में आ गई हो तो ऐसे नहीं समझ, समझते हैं, पहले हम क्वेश्चन करते हैं उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक एक्टिव वॉइस का क्वेश्चन देता हूँ, और अगर समझ लीजिए यहाँ पे आ गया HOSE, उसके बाद आ गया WHOSE S O N, whose son, sons कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे मैंने कर लिया प्लूरल का who sons, उसके बाद आ गया डज, उसके बाद आ गया ही, उसके बाद आ गया बीट। एक एक करके इस क्वेश्चन को ध्यान दीजिए। सबसे पहले अगर यहाँ पे HOSE आ गया तो मैंने कहा कि HOSE के बाद यहाँ पे नाउन का आना कंपलसरी है, नाउन आ गया ना। मैंने ये भी कहा कि नाउन सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है, तो मैंने एक प्लूरल रख लिया है। यहाँ पे डज मैंने लगाया है, यहाँ पे प्लूरल है तो यहाँ पे डज, और इस डज का अकॉर्डिंग इस सन्स के अकॉर्डिंग नहीं हुआ है, यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए यहाँ पे क्या आया है, डज। और यहाँ पे क्या आ गया है, यहाँ पे आ गया है वर्ब। यानी ये टोटल कॉन्सेप्ट इसी वाले कॉन्सेप्ट पे आधारित है, ये जो क्वेश्चन है इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित है। अब ज़रा इसका आप आंसर बनाओगे तो इसका जब आंसर बनाएंगे आप तो क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने कहा कि आप पहले और दूसरे को कॉपी कर लेंगे। HOSE उतर गया, पहला वाला हो गया।
मैंने कहा कि ये नाउन भी उतारेंगे तो यहाँ पे अगर यहाँ पे सन्स है तो आप यहाँ पे सन्स को क्या कर लो, कॉपी कर लो, उतारे क्या दोनों। और मैंने कहा कि अगर ये नाउन सिंगुलर है तो क्या लगाना है, इज, और प्लूरल है तो क्या लगाना है, आर। अब यहाँ पे सन्स प्लूरल है तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, आर यूज़ करेंगे। फिर वर्ब का कौन सा फॉर्म, थर्ड फॉर्म, तो बीट का थर्ड फॉर्म क्या होता है, तो बीट का होता है दोस्तों बीटेन, हो गया ना। और अगर बीटेन हो गया तो सब्जेक्ट किससे बदलता है, बाई ऑब्जेक्ट में, तो सब्जेक्ट यहाँ पे ही है तो यहाँ पे ही किस में चेंज हो जाएगा, वो हिम में चेंज हो जाएगा। ये आपका क्वेश्चन है, बन के तैयार हो गया। समझ में आ गया। मैंने क्या किया कि हुज को कॉपी किया, इसके साथ आने वाला जो नाउन है उसको कॉपी किया, हो गया। अगर यहाँ पे प्लूरल है, प्लूरल है तो यहाँ पे हमने क्या लगा, क्या लगा लिया, यहाँ पे जो रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप क्या लगाओगे, इज या आर. अगर यहाँ पे सन रहता तो यहाँ पे क्या लगा लेते, इज. अब यहाँ पे हो गया प्लूरल, और ये प्लूरल हो गया तो यहाँ पे बीट का थर्ड फॉर्म कौन सा होगा, बीटन, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या आती है, हेल्पिंग वर्ब के बाद ही वर्ब आती है। और PASSIVE वॉइस में वर्ब किस फॉर्म में रहती है, तो हमेशा अपने तीसरे फॉर्म में रहती है। और अगर ही है तो वो किसमें बदल गया, वो बाई हिम में चेंज हो गया। ये हमारा आंसर बन के रेडी हो गया, ठीक है ना। एक बार इसको नोट कर लीजिए, फिर मैं आता हूँ तो इसके दूसरे एग्जाम्पल्स आपको बताता हूँ। फटाफट करेंगे, ठंडी बहुत है, अपने आप को बचा के रखना ज़रूरी है। आप लोगों से मैं यही चाहूँगा कि एकदम कायदे से, इत्मीनान से बैठ के उसको पढ़ा करिए, क्योंकि एकदम विजिबिलिटी कम है, सामने तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कि बादल है। एक दिन मौसम ठीक हुआ, उसके बाद फिर से वही हाल है। चलिए मैं आप सबको बता दूं, कानपुर में 40 लोगों की हार्ट अटैक से मौत हो चुकी है, क्योंकि ठंडी इतनी है और ठंडी में जो ब्लड सर्कुलेशन होता है कम होता है, इसलिए हृदय गति रुकने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। चलिए अब ज़रा हम आगे आते हैं। PASSIVE OF WHOSE पढ़ रहे हैं दोस्तों, आ रही है बात समझ में ना? और PASSIVE OF WHOSE को कैसे आप लोग तैयार करेंगे, ठीक है। अब जरा चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा एग्जाम्पल मैं आप सबको देना चाहूँगा, और दूसरा एग्जाम्पल क्या है जरा ध्यान दें। अगर मान लीजिए कि अगर यहाँ पे दोस्तों आ गया W H O S E whose, यहाँ पे आ गया एस ओ एन सन, उसके बाद आ गया डू, उसके बाद आ गया they, C A double L call. जो फार्मूला मैंने आपको अभी बताया उसी फार्मूले पे मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ, उसको ज़रा समझने की कोशिश करिए। अगर यहाँ पे एक्टिव आ गया तो एक्टिव आ गया तो दोस्तों पैसिव तो बनाएंगे ना, अगर एक्टिव आ गया तो पैसिव बनाना है। मैंने कहा कि अगर हुज आएगा तो हुज के बाद किसी न किसी नाउन का आना कंपलसरी है। अगर यहाँ पे हुज आ गया तो दोस्तों यहाँ पे आप क्या रख लो, यहाँ पे आप रख लो हुज आ गया। अगर यहाँ पे सन है तो आप यहाँ पे क्या कर लो, सन कर लो।
मैंने कहा कि पहला और दूसरा जो भी आएगा आपको उसको क्या करना है, आपको इस पहले को, आप इस पहले वाले को और दूसरे वाले को कॉपी कर लेंगे। हो गया कॉपी। मैंने कहा कि अगर ये सिंगुलर है तो आप इज़ लगाएंगे और प्लूरल रहेगा तो आर। अब यहाँ पे ये सिंगुलर सन सिंगुलर है तो हमने यहाँ पे क्या लगा लिया, इज़। अगर सन्स रहा तो अभी आपने पीछे क्या लगाया था, आर लगाया था ना, इज़। ये बताइए कॉल है यहाँ पे तो C A double L E D called, क्या आ गया यहाँ पे, कॉल्ड। ये वर्ब अपने किस फॉर्म में चली गई, थर्ड फॉर्म में। उसके बाद आ गया बाई, और अगर डू है तो सॉरी दे है तो यहाँ पे आप दे को किस में चेंज कर लेंगे, आप इसमें चेंज कर लेंगे देम में। ये आपका आंसर क्या हो गया, रेडी हो गया। यानी सिंगुलर टू प्लूरल और प्लूरल टू सिंगुलर आपको मैनेज करना है, किसके साथ कब हम यूज़ करने जा रहे हैं। अगर सन्स था वहाँ पे तो हमने यहाँ पे आर लगा लिया, लेकिन यहाँ पे सन है तो क्या लगा लिया, इज़ लगा दिया, ठीक है ना। कुछ और एग्जाम्पल्स लेते हैं। एग्जाम्पल्स ये है कि पहला आपको मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये तीसरा एग्जाम्पल है। अगर मान लीजिए यहाँ पे आ गया हुज, उसके बाद आ गया B double O K S books, उसके बाद आ गया डज, उसके बाद आ गया सी, और उसके बाद आ गया बी यू वाई. वो कौन सी पुस्तकें खरीदती है, वो किसकी पुस्तकें खरीदती है, समझ गए आप लोग। अब ज़रा इसका आंसर मैं आप सबसे जानना चाहूँगा कि अगर इसका आंसर मैं आप सबसे पूछूं तो आंसर क्या बनाएंगे। तो सबसे पहला है कि यहाँ पे आप सबने क्या बना लिया, W H O S E whose बना लिया पहला। अगर यहाँ पे बुक्स है तो आपने यहाँ पे क्या कर लिया, आपने यहाँ पे कर लिया बुक्स, यानी पहला दूसरा आपने क्या कर लिया, कॉपी कर लिया। मैंने कहा कि कॉपी करने के बाद ये दूसरा वाला है उसके अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना है। तो बुक्स यहाँ पे कैसा नाउन है, प्लूरल नाउन है ना। अगर प्लूरल नाउन है तो यहाँ पे क्या लगाएंगे हम, हम यहाँ पे लगा देंगे आर, प्लूरल हो गया। हेल्पिंग वर्ब के बाद आती है वर्ब जो अपने किस फॉर्म में रहती है, थर्ड फॉर्म में। तो यहाँ पे बाई का थर्ड फॉर्म क्या होगा, यहाँ पे बाई का थर्ड फॉर्म होगा B O U G S T bought होगा ना। और इसके बाद अगर यहाँ पे सी है तो यहाँ पे कर लेंगे बाई, और सी की जगह पे क्या लगा लेंगे, हर लगा लेंगे। ये आपका आंसर है। तो ये इजीली आप आसानी से बना सकते हैं, कोई आपको प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, ठीक है ना। चलिए अगर ये हो गया तो ज़रा मैं बढ़ना चाहूँगा आगे और आपको बताऊंगा कि हुज़ का पैसिव जब do does नहीं रहेगा, जब यहाँ पे डू और जब यहाँ पे डज नहीं रहेगा तब कैसे बनाएंगे आप। Do does के बिना आप पैसिव वॉइस कैसे बनाएंगे। तो जब do does रहेगा तो उसका पैसिव सिंगल तरीके से बनता है, यानी एक तरीके से बनता है, और जब do does को गायब कर देंगे तो उसका पैसिव दो तरीके से बनेगा। कैसे बनेगा जरा मैं आप सबको बताता हूँ। पहले उसका फॉर्मूला मैं देना चाहूँगा और जैसे फॉर्मूला दे दूंगा उसके बाद आपको उसके एग्जाम्पल्स बताऊंगा कि उसके एग्जाम्पल्स आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब ज़रा हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के आपको बताते हैं हुज़ का पैसिव, ये इसका दूसरा तरीका कौन सा होगा।
सबसे पहला, अगर दोस्तों यहाँ पे आ गया हो W H O S E whose, whose के बाद मैंने कहा कि आपको यहाँ पे कोई ना कोई नाउन जरूर मिलेगा। ये नाउन या तो सिंगुलर होगा या तो फिर कैसा होगा, प्लूरल होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या मिलेगा कि अगर आपको यहाँ पे मिलता है वर्ब, वर्ब में या तो एस जोड़ा हो या तो ई एस जोड़ा हो या फिर क्या जोड़ा हो, आई ई एस जोड़ा हो। वर्ब में अगर वर्ब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है, अगर ये नाउन सिंगुलर है तो नाउन सिंगुलर जब होगा तो उस वर्ब में या तो एस लगा होगा, उस वर्ब में या तो ई एस लगा होगा, या उस वर्ब में क्या लगा होगा, आई ई एस। और अगर वर्ब प्लूरल, अगर सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो आपको रखना होगा वर्ब का कौन सा फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म, ठीक। और इन दोनों के बाद आपको एक मिल जाएगा यहाँ पे ऑब्जेक्ट। क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा आपको ऑब्जेक्ट। समझ गए ना। अब ज़रा आप देख के बताओ कि हुज के बाद यहाँ पे पहला और दूसरा ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे do does गायब है, यहाँ पे कहीं do does नहीं है। और जब do does नहीं रहेगा तब उसका पैसिव कैसे बनाएंगे? Do does था तब कैसे बनाया एक तरीके से, और जब do does नहीं रहेगा, जब do does नहीं रहेगा तो उसका पैसिव कितने तरीके से बनाएंगे, तो दो तरीके से बनाएंगे, टू टाइप्स, ठीक है। कैसे, तो ज़रा इसका आंसर बनाते हैं हम, इसका ज़रा आंसर बनाते हैं और समझते हैं कैसे बनाना है। सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, तो आप पहले की तरह हुज को कॉपी कर लेंगे, उतर गया, यानी ये पहला वाला कॉपी कर लिया। यहाँ पे जो नाउन रहेगा उस नाउन को आप क्या करिएगा, कॉपी कर लीजिएगा। पहला दूसरा उतर गया। और पहला दूसरा कॉपी करने के बाद ये पहला और दूसरा दोनों क्या हो गया, कॉपी। और इस कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, आप यहाँ पे इज लिख सकते हो, आप यहाँ पे एम लिख सकते हो, और आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, आप यहाँ पे लिख सकते हो आर. यानी अब तीनों हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, इज भी कर सकते हैं, एम भी कर सकते हैं, आर भी कर सकते हैं। कब, जब do does नहीं रहेगा तब, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि आप यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट किससे बदलता है, तो ऑब्जेक्ट को PASSIVE वॉइस में सब्जेक्ट बदल, सब्जेक्ट में चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट बनाएंगे, यहाँ पे जो सब्जेक्ट बनाएंगे हम, उस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे इज कर लोगे, आप यहाँ पे एम कर लोगे, और आप यहाँ पे क्या कर लोगे, आर कर लोगे। हो गया। और अब यहाँ पे आप क्या करोगे कि आप यहाँ पे लिखोगे अपनी जो वर्ब रहेगी, अपनी जो वर्ब रहेगी उस वर्ब को किस फॉर्म में भेजोगे आप, थर्ड फॉर्म में। और थर्ड फॉर्म में भेजने के बाद लास्ट में आप क्या लगा दोगे, लास्ट में आप लगा दोगे बाई एजेंट। ये आपका पैसिव बनाने का तरीका है, समझ गए ना। लेकिन मान लीजिए कि ये वाला PASSIVE वॉइस आप नहीं बनाना चाहते हैं, चाहे दिए गए विकल्पों में, दिए गए ऑप्शंस में ये नहीं है कहीं, तब क्या करोगे, तब क्या करोगे, कि आप जो यहाँ वाला हुज है, जो कहाँ आया है, जो यहाँ पे आया है लास्ट में, कहाँ आया है, लास्ट में, आप इसको क्या करोगे, आप इसको बाई से पहले, यहाँ पे हुज के पहले ही आप क्या लगा दोगे, आप यहाँ पे बाई लगा दोगे तो ये आ जाएगा सबसे पहले। क्या आ जाएगा, सबसे पहले। तो ये एक तरीका हो गया और ये एक तरीका हो गया, यानी कि आपको इसके पैसिव कितने तरीके से बनाने को मिल सकते हैं, आप इसके पैसिव दो दो तरीके से बना सकते हैं, बाई पहले भी लगा सकते हैं और बाई लास्ट में भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। एक बार आप इसको नोट कर लीजिए, तब मैं इसके क्वेश्चंस को समझाता हूँ, जिससे आपकी जो अभी डाउट्स है वो एकदम क्लियर हो जाए। फटाक से नोट करिए, फटाफट नोट करिए, तब मैं आगे बढ़ता हूँ। <clears throat> सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है जिसकी वजह से सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। चलो अब आगे बढ़ते हैं और आगे के पॉइंट्स को समझते हैं एग्जाम्पल्स के थ्रू। एग्जाम्पल्स को सीखना बड़ा ज़रूरी है। मैं बार बार बता रहा हूँ, जब do does नहीं रहेगा तो उसका पैसिव हम बनाएंगे दो तरीके से, और जब do does रहेगा तो उसका पैसिव बनाएंगे एक तरीके से, ठीक है ना। अब ज़रा आप सभी लोग ध्यान दें। अब ज़रा हम यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पे आ गया हुज, उसके बाद आ गया W I F E wife, उसके बाद आ गया B E A T beats, और उसके बाद आ गया H I am him. Whose wife beats him. आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि this sentence is without do and does. ये जो सेंटेंस है वो इसमें do does का इस्तेमाल हमने कहीं नहीं किया है, और अगर नहीं किया है तो उसका आंसर कैसे बनाएंगे, उसका पैसिव बनेगा कितने तरीके से। तो मैं बता दूं कि इसका आंसर कितने तरीके से बनेगा, दो तरीके से। कौन सा तरीका होगा, तो सबसे पहले हम आपको पहला तरीका दिखाते हैं। सबसे पहले मैंने कहा कि क्या करोगे आप, तो सबसे पहले हमेशा की तरह जैसे पहले उतारते थे हुज, उसको कॉपी कर लिया। यहाँ पे वाइफ है तो यहाँ पे आप क्या कर लो, यहाँ पे आप कर लो वाइफ, ये दो हो गया, यानी पहला और दूसरा दोनों क्या हो गया, कॉपी हो गया। अगर कॉपी हो गया तो अब हम क्या करेंगे, अगर यहाँ पे हिम है तो हिम इधर आएगा तो ही बनेगा, और ही के अकॉर्डिंग क्या लगाएंगे आप, इसका इस्तेमाल करेंगे और तब यहाँ पे लिखोगे आप ही, यानी ही के अकॉर्डिंग क्या हो गया, सिंगुलर सब्जेक्ट था तो इज लगा दिया। बीट का क्या होगा, तो यहाँ पे आप कहोगे कि सर बीट का थर्ड फॉर्म होता है बीटेन, ठीक है, और लास्ट में आप क्या लगा दोगे, तो लास्ट में आप लगा दोगे भाई, ये आपका पहला तरीका है, ये आपके का पहला तरीका हो गया। लेकिन अगर आपको ये ऑप्शन में अगर नहीं मिल रहा हो तब क्या करेंगे आप, इसका दूसरा तरीका आप बनाओगे तो जो बाई लास्ट में आया है ना, उस बाई को आप यहाँ पे पहले लगा दो। क्या लगा दो यहाँ पे, पहले बाई। तब यहाँ पे क्या करो, तब यहाँ पे जो जो वर्ड आपने लिखा है उस एक एक वर्ड को आप ज्यों का त्यों क्या कर दो, उस ज्यों का त्यों उतार दो, इज़, और उसके बाद क्या आ गया, ही बीटेन, यानी बाई। ये आपका हो गया दूसरा तरीका, ये आपका हो गया पहला तरीका। बस केवल बाई एजेंट का डिफरेंस है कि अगर बाई लास्ट में जाता है तो पहला तरीका होता है, और बाई अगर लास्ट में नहीं लेके जाना चाहते हैं तो आप हुज के पहले ही लिख सकते हैं, क्योंकि यही सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट के पहले जो सब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट बनता है, और ऑब्जेक्ट लिखने से पहले आपको पैसिव वॉइस में बाई के रूप में एक एजेंट लिखना पड़ता है, ठीक है ना। चलिए अब ज़रा दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है ज़रा इसको समझ लेते हैं। आपको एक एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि भाई कौन सी चीज़ें कैसे आ रही हैं, सिचुएशन को हैंडल करना कैसे आपके लिए इजी हो सकता है, तो ज़रा आप लोग समझ लीजिए। सबसे पहला, अगर यहाँ पे सब्जेक्ट सिंगुलर था तो आपने यहाँ पे इसके लिए क्या लगा दिया, इज़ लगा दिया। अब ज़रा हम मैं आपको दूसरा क्वेश्चन ही दे रहा हूँ। अगर मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया जाए हुज, उसके बाद आ गया S O N, whose son, उसके बाद आ गया A B U S E S abuses, और उसके बाद आ गया यहाँ पे me, whose sons, whose son abuses me. अब यहाँ पे क्या आ गया है, मी आ गया है ना, एब्यूजेस वर्ब है, और हुज के बाद यहाँ पे क्या आ गया, सन आ गया। सन हो और चाहे सन्स हो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, जो रहेगा वैसे काम तो कर ही लेना है। अब ज़रा यहाँ पे हिम था तो यहाँ पे क्या बना, ही, और ही के साथ क्या लिया यहाँ पे, इज. यहाँ पे मी है तो क्या बनेगा, आई, और आई के, आई के साथ आप क्या यूज़ करेंगे अब, एम। अगर यहाँ पे रहता देम तो देम को बदलते दे में, और दे के साथ क्या लगाते अब, आर लगाते, ठीक है ना। सबसे पहला तरीका अगर मैं आपको बना के बताऊं, सबसे पहले यहाँ पे हुज को आप कॉपी करिए, हुज कॉपी हो गया। यहाँ पे सन है, यहाँ पे सन को ले लो। अगर यहाँ पे मी है, इधर आएगा तो क्या बनेगा, आई ना, तो आई के अकॉर्डिंग आप क्या लोगे, आई के अकॉर्डिंग आप लोगे एम। उसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, आई। एब्यूज़ का क्या करोगे आप, A B U S E, sorry, यहाँ पे थर्ड फॉर्म आएगा ना, तो हो जाएगा ये एब्यूज्ड। उसके बाद यहाँ पे लगा दोगे बाई, हो गया आपका आंसर। ये वाला आपका बना दिया आपने कौन सा तरीका, पहला तरीका। और अगर दूसरा तरीका आपको बनाना है तो यहाँ पे पहले जो बाई जो लास्ट में हुआ करता था उसको कहाँ लेके आ गए आप, उसको लेके आ जाएंगे पहले। तब यहाँ पे क्या करेंगे, तब यहाँ पे आप लिखोगे W H O S E whose, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या करोगे, उसके बाद यहाँ पे लिखोगे सन, उसके बाद लिखोगे यहाँ पे एम, उसके बाद लिखोगे यहाँ पे आई, और उसके बाद क्या लिखोगे, उसके बाद लिखोगे यहाँ पे दोस्तों एब्यूज्ड। तो ये आपके दो तरीके बन गए और दोनों तरीका बहुत ही आसान है। या तो बाई को आप पहले लिखो या फिर बाई को कहाँ लिखो, लास्ट में लिखो, ठीक है। उम्मीद है PASSIVE OF WHOSE आपको समझ में आया होगा, और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट तक देखेंगे तो ही आपको बेनिफिट करेगा, नहीं तो ये पिक्चर की तरह हो जाएगा कि बस मज़ा ले रहा है, छोड़ रहा है। मज़ा भी लीजिए, मज़ा भी लीजिए और समझ भी लीजिए, ठीक है? दोनों का कॉम्बो इस्तेमाल करिए। चलिए ठीक है दोस्तों, मिलते मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जल्दी ही मौसम ठीक होता है तो फिर पहले की तरह लाइव आएंगे। तब तक धन्यवाद।